हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सुथार, मांगीलाल बागड़ी राजकीय महाविद्यालय नोखा से। हम अध्ययन कर रहे हैं सांख्यिकी भौतिकी एवं ऊष्मागतिकी। यूनिट दो जो है वो क्वांटम सांख्यिकी से रिलेटेड है। क्वांटम सांख्यिकी के जो मूलभूत अभिग्रहित हैं उनका अध्ययन हम इस वीडियो में करेंगे। तो क्वांटम सांख्यिकी में कणों को अविभेद्य माना जाता है, यह इसका प्रथम अभिग्रहित है। क्लासिकल और क्वांटम में यही डिफरेंस है कि क्लासिकल में कण की स्थिति और संवेग का निर्धारण संभव है, एक साथ परिशुद्ध निर्धारण संभव है, जिससे किसी भी समय पर कण की स्थिति और गति की हम व्याख्या कर सकते हैं। परंतु क्वांटम मैकेनिक्स में हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी सिद्धांत के आधार पर हमने यह देखा है कि कण की स्थिति और संवेग का एक साथ परिशुद्ध मापन संभव नहीं है, इसीलिए उसको, उसमें कुछ अनिश्चितता होती है, तो हम पथ को, उसके पथ को या उसकी गति की संपूर्ण व्याख्या एक्यूरेटली नहीं कर सकते और हम प्रोबेबिलिस्टिक प्रायिकता के रूप में उसका अध्ययन किया जाता है। और यही बेसिक डिफरेंस होता है क्लासिकल मैकेनिक्स और क्वांटम मैकेनिक्स में। तो क्वांटम सांख्यिकी में कणों को अविभेद्य माना जाता है। सूक्ष्म अवस्थाओं में कणों की गणना जो करते हैं अविभेद्य मानकर की जाती है। तो यही, इसी के आधार पर हम देख सकते हैं कि विभेद्य गुणों के आधार पर जो सांख्यिकी का अध्ययन करते हैं वह होती है चिरसम्मत सांख्यिकी, और अविभेद्यता के आधार पर जो सांख्यिकी का अध्ययन होता है उसे क्वांटम सांख्यिकी कहते हैं। दूसरा अभिग्रहित है, प्रकृति में सभी निकाय क्वांटम सांख्यिकी का पालन करते हैं। तो इस सांख्यिकी में हम क्वांटम मैकेनिक्स के जो गुण हैं, जो प्रॉपर्टीज हैं, उनका अनुपालना की जाती है सांख्यिकी में। तीसरा जो अभिग्रहित है, किसी निकाय की अवस्था को समझाने के लिए स्थिति और संवेग की आवश्यकता होती है। स्थिति और संवेग को हम निर्देशांकों के रूप में मान सकते हैं, परंतु हाइजेनबर्ग सिद्धांत के अनुसार कण की स्थिति और संवेग का एक साथ परिशुद्ध मापन संभव नहीं है, उनमें कुछ अनिश्चितताएं रहती हैं। इसके लिए क्वांटम मैकेनिक्स में किसी निकाय की अवस्था को बताने के लिए एक तरंग फलन का उपयोग किया जाता है।
और तरंग फलन को हम साई से व्यक्त करते हैं, जो स्थिति और समय का फलन होता है। तो इसके आधार पर इसको हम अवस्था फलन भी कहा जाता है। नेक्स्ट पोस्टुलेट है अवस्था फलन। साई की कुछ विशेषताएँ होती है। अवस्था फलन जो है साई, वह सममिश्र राशि होती है, वास्तविक राशि नहीं होती, एक सममिश्र राशि होती है। अवस्था फलन स्थिति और समय का कंटिन्यूअस सतत फलन होता है। यह सिंगल वैल्यूड एक मानी फलन होता है और इसकी वैल्यू परिमित होती है, यानी यह फलन जो होगा परिमित होगा। अर्थात तरंग फलन या अवस्था फलन जो है वह सतत फलन होता है, एकमानी होना चाहिए और परिमित होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज कंडीशंस हैं। दूसरा, क्वांटम मैकेनिक्स में हमने देखा था कि वेव फंक्शन जो एक कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी है उसका अगर कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दिया जाए या मॉड ऑफ साई स्क्वायर ज्ञात किया जाए तो मॉड ऑफ साई स्क्वायर जो है वह प्रायिकता को व्यक्त करता है। किसी भी स्थान पर किसी समय पर कण के पाए जाने की प्रायिकता को व्यक्त करता है। तो तरंग फलन द्वारा निरूपित अवस्था में निकाय की प्रायिकता को व्यक्त करता है और प्रायिकता का अधिकतम मान एक होता है। तो उसी के आधार पर हमने कंडीशन दी है, integration psi psi star d z equal to zero. पूरे स्पेस में अगर प्रायिकता का मान ज्ञात किया जाए तो वह एक मिलता है। तो ये कंडीशन होती है प्रसामान्यीकरण या नॉर्मलाइजेशन कंडीशन। और ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, साई स्क्वायर जो है वह प्रायिकता घनत्व को व्यक्त करता है, किसी स्थान पर कण के पाए जाने की प्रायिकता को व्यक्त करता है। नेक्स्ट इसका जो पोस्टुलेट है, किसी भी निकाय की प्रेक्षण योग्य मेजरेबल ऑब्जर्वेबल जो क्वांटिटीज है उसको हम एक संकारक ऑपरेटर के द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। और इसके लिए हम तरंग फलन के साथ ऑपरेटर को अगर अप्लाई करें, ऑपरेट किया जाए तो हमें उस प्रेक्षण राशि का मान प्राप्त होता है। जैसे अवकलन का एक संकारक है, मैथमेटिकल ऑपरेटर है, अगर स्थिति पर यदि ऑपरेट करवाएँ तो हमें वेलोसिटी मिलती है। ठीक इसी प्रकार तरंग फलन पर अलग-अलग ऑपरेटर्स की फॉर्म में हमने प्रेक्षण योग्य राशियों के लिए अलग-अलग ऑपरेटर्स होते हैं। स्थिति के लिए स्थिति का गुणनफल किया जाता है। मोमेंटम के लिए minus iota h cross del upon del x one D के केस में ये ऑपरेटर है। और एनर्जी के लिए iota h cross del upon del t, time derivative जो होता है पार्शियल डेरिवेटिव, वह ऑपरेटर होता है एनर्जी का।
नेक्स्ट पोस्टुलेट, प्रत्येक संकारक जो है वह अवस्था फलन के प्रत्याशा मान को ज्ञात किया जा सकता है। प्रत्येक संकारक के लिए जो अवस्था फलन है उस अवस्था के लिए प्रत्याशा मान ज्ञात किया जा सकता है। और प्रत्याशा मान को हम कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स, चिरसम्मत यांत्रिकी में हम कुछ क्वांटिटीज़ का एवरेज लेते हैं, औसत मान लिया जाता है। ठीक उसी प्रकार क्वांटम मैकेनिक्स में हम प्रत्याशा मान ठीक वही रोल प्ले करता है। और कोई ऑपरेटर माना ए है तो उसका प्रत्याशा मान जो है वह दिया जाता है mod of A equal to integration psi star A psi d Z up divided by integration psi star psi d Z. तो ये मान जो है वह प्रत्याशा मान कहलाता है, एवरेज वैल्यू, एक्सपेक्टेड वैल्यूज जो होती है, एक्सपेक्टेशन वैल्यू कहते हैं इसको। नेक्स्ट पोस्टुलेट है किसी भी भौतिक राशि के संगत क्वांटम मैकेनिक्स में क्वांटम संकारक होते हैं। संकारक में वे मान प्राप्त होते हैं जो संकारक के लिए उपयुक्त होते हैं। यदि भौतिक राशि का मान आ, माना जाता है तरंग फलन पर एक ऑपरेटर, ये ऑपरेटर है ए, ए के ऑपरेटर को अगर साई पे अगर ऑपरेट किया जाए और हमें ए साई की फॉर्म में रिजल्ट मिले, यानी उसको ऑपरेट करने के पश्चात वेव फंक्शन किसी नंबर के साथ मल्टीपल होकर रिजल्ट्स की फॉर्म में मिलता है, वेव फंक्शन की फॉर्म चेंज नहीं होती है। तो इस प्रकार की जो इक्वेशन है उसको आइगन इक्वेशन या अभिलाक्षणिक समीकरण कहते हैं। यह फलन होता है, आइगन फलन कहलाता है। और ये जो स्मॉल ए वैल्यू जो आई है उसको हम आइगन मान या अभिलाक्षणिक मान भी कहते हैं। तो तरंग फलन के लिए आइगन मान हम ज्ञात कर सकते हैं और यह आइगन मान उस भौतिक राशि के मान को व्यक्त करता है। नेक्स्ट, किसी अवस्था में तरंग फलन के आइगन मान जो है वो हमें psi one, psi two, psi three की फॉर्म में अगर डिफरेंट वैल्यूज मिल रही है तो इनका लीनियर कॉम्बिनेशन, रेखीय संयोजन जो है वह भी एक आइगन फलन को शो करता है, जो हम psi equal to C one psi one plus C two psi two plus C three psi three and so on values से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो किसी भी केस में अवस्था फलन के जो डिफरेंट मान आते हैं उनका लीनियर कॉम्बिनेशन जो होता है वह एक अवस्था फलन को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट पोस्टुलेट है दो या दो से अधिक स्वतंत्र आइगन फलन के समान आइगन मान अगर समान प्राप्त होते हैं तो डिफरेंट तो हमारे पास आइगन फ़ंक्शन है साई, सपोज़ साई वन और साई टू, और इनके लिए आइगन मान की अगर समान वैल्यू प्राप्त होती है तो ये फलन या ऐसा निकाय क्या कहलाता है, अपभ्रष्ट कहलाता है, डीजनरेट कहलाता है। समान आइगन मानों के लिए उपस्थित आइगन फलनों की जो संख्या है वह अपभ्रष्टता की कोटि कहलाता है। सपोज़ हमारे पास दो ही साई वेव फ़ंक्शन ऐसे हैं, साई वन और साई टू, जिनके लिए वैल्यूज हमें क्या मिल रही है, समान मिल रही है, तो अपभ्रष्टता की कोटि दो हो जाएगी। अगर हमारे पास कोई तीसरा फंक्शन साई थ्री भी ऐसा है जिनके लिए आइगन मान का वैल्यू समान मिल रहा है, तो अपभ्रष्टता की कोटि तीन हो जाएगी। तो ऐसे इतने वे, उन वेव फंक्शनों की संख्या जिनके लिए आइगन वैल्यू समान प्राप्त होती है अपभ्रष्टता की कोटि कहलाता है। नेक्स्ट है अवस्था फलन साई में समय के साथ परिवर्तन जो होता है वो श्रोडिंगर समीकरण के द्वारा दिया जाता है। तो श्रोडिंगर समीकरण जो होती है E psi H psi equal to E psi, जहाँ पे एच जो है हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है, कुल ऊर्जा का ऑपरेटर है, ई जो है ऊर्जा का ऑपरेटर है, इसकी फॉर्म में लिखा जाता है। और इन ऑपरेटर्स को अगर वैल्यूज रख दें तो हमारे पास ये समीकरण बनती है, वो आती है iota H cross del upon del T psi equal to minus H cross square del square upon two M V psi equal to V X into psi. तो ये हमारे पास इक्वेशन बनती है, ये इक्वेशन कहलाती है श्रोडिंगर इक्वेशन। ये वन थ्री डायमेंशनल के केस में लिखा हुआ है, वन डायमेंशनल के केस में हम डेल स्क्वायर ऑपरेटर की के एक partial derivative del square upon del x square को यूज कर सकते हैं। और ये जो समीकरण है वो कहलाती है काल आश्रित, टाइम डिपेंडेंट, टाइम डेरिवेटिव को यूज किया हुआ है, टाइम डिपेंडेंट पार्ट को हमने इंक्लूड किया हुआ है, तो ये कहलाती है काल आश्रित श्रोडिंगर समीकरण, जिसको हल कर हम वेव फंक्शन का मान ज्ञात कर सकते हैं, जिसके लिए हमें पोटेंशियल की वैल्यू की आवश्यकता होती है। धन्यवाद, थैंक यू.